Hello everyone, this is Muskan, welcome to my channel. अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए। सो, आज हम करने वाले हैं that is sources of finance. Business finance का ये लेक्चर नंबर टू है। लेक्चर नंबर वन में मैंने financial management के जितने भी इंट्रोडक्शन पार्ट था, उसके स्कोप, उसका अप्रोचेज, उसके ऑब्जेक्टिव्स को कवर अप करवाया था। सो ये है लेक्चर नंबर टू। जिसने भी अभी तक फर्स्ट लेक्चर नहीं देखा है वो जाके देख सकते हैं। सो आज मैं आपको करवाने जा रही हूँ sources of finance, जिसको हम दो या दो दो या तीन पार्ट में कवर अप करेंगे, ठीक है। सो ये है पहला पार्ट sources of finance का। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं, जो भी स्टूडेंट नेट की प्रिपरेशन करना चाहते हैं वो हमारा ऑफलाइन बैच ज्वाइन कर सकते हैं। एंड ऑफलाइन बैच ज्वाइन करने के लिए आप मुझे इस मेल आईडी पे मेल भी कर सकते हैं। उसके अलावा मैं आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ पर भी आप जाके मुझे टेलीग्राम पर भी मैसेज कर सकते हैं। एंड टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वो चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए जाके, वहाँ पर आपको एक्स्ट्रा पीडीएफ्स, नोट्स वगैरह सब मिल जाएंगे। फाइन। उसके अलावा जो है, जो हमारा ऑफलाइन बैच है वहाँ पे आपको complete hand written notes provide किए जाएंगे। हर एक यूनिट के paper one and paper two commerce के हर एक यूनिट के आपको प्रोवाइड किए जाएंगे हैंड रिटन नोट्स। उसके अलावा जो है कंप्लीट स्टडी मटेरियल प्रोवाइड होगा। उसके अलावा जो है आपके रेगुलर में टेस्ट भी कंडक्ट किए जाएंगे। फाइन। सो जो भी ज्वाइन करना चाहते हैं वो एक मैसेज छोड़ सकते हैं, आपको सारी की सारी डिटेल्स वहाँ पे मिल जाएंगी। फाइन। सो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आता है sources of finance. Sources of finance का मतलब क्या होता है? सोर्सेज मतलब होता है जहाँ से एक कंपनी पैसा इकट्ठा करती है, फंड रेज करती है, ठीक है। कोई भी बिजनेस है, कोई भी कंपनी है, वो इतनी सेल्फ सफिशिएंट नहीं होती है कि वो सारा का सारा पैसा खुद ही इकट्ठा कर ले, या उसकी सेविंग्स इतनी ज़्यादा नहीं होती है। किसी ना किसी पॉइंट ऑफ टाइम पे उसको बाहर के जो अदर सोर्सेज हैं उन पे डिपेंड होना ही होना पड़ता है, ठीक है। कई सारे सोर्सेज पे होना पड़ता है, उसके खुद के पास इतना पैसा नहीं होता, कोई भी बंदा है, ठीक है। सो इस केस में क्या होता है, sources of finance के थ्रू कोई भी कंपनी जो है, जो पैसा रेज करती है, फंड रेज करती है, जो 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 डिफरेंट सोर्सेज से, उनको ही आज हम स्टडी करने वाले हैं। इस पार्ट में मैं आपको equity shares, preference shares and retained earnings के बारे में बताऊंगी। बाकी का जो मतलब अदर जो सोर्सेज हैं उनको हम नेक्स्ट पार्ट में कवर करेंगे। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है equity shares. Equity share holders के ना जितने भी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं ना, उसी के अंदर आपका मीनिंग क्लियर हो जाएगा कंप्लीट। सो सबसे पहला फीचर क्या बोलता है, that is maturity. Maturity में क्या होता है भाई, इक्विटी शेयर होल्डर्स जो होते हैं ना, वो जितने भी पेमेंट प्रोवाइड करते हैं कंपनी को, और कंपनी जो होती है वो बाउंड नहीं होती उन्हें वापस देने के लिए। मतलब कहने का, अगर मान लो एज अ पर्सन मैंने क्या किया, किसी भी एक्स वाई जेड कंपनी के शेयर्स को परचेज कर लिया, ठीक है, वो कंपनी ने शेयर्स इशू किए, मैंने उसके शेयर्स खरीद लिए। अब जब तक वो कंपनी चलती रहेगी तब तक मैं उसे during the life time of company मैं उस कंपनी को ये नहीं बोल सकती कि आप मेरे पैसे जो है वो वापस कीजिए, ठीक है। कहने का मतलब यहाँ पे कंपनी जो है उसको फिक्स्ड कैपिटल मिल जाती है इक्विटी शेयर होल्डर से। इक्विटी शेयर होल्डर्स जिनको हम ऑर्डिनरी शेयर होल्डर्स भी बोलते हैं या फिर ऑर्डिनरी शेयर्स भी बोलते हैं, ठीक है।
सो, इसमें क्या होता है बेसिकली कंपनी बाउंड नहीं होती है पे करने के लिए ड्यूरिंग इट्स लाइफ टाइम। जब कंपनी की लिक्विडेशन होगी ना, जब कंपनी बंद होगी, वो सारी की सारी एसेट्स बेच देगी, उस टाइम पे ही शेयर होल्डर्स डिमांड कर सकते हैं अपनी कैपिटल की, हाँ भाई मैंने इतने साल पहले तेरे शेयर्स परचेज किए थे तेरी कंपनी के, अब मुझे उसके पेमेंट वापस चाहिए, अब तेरी कंपनी हो रही है बंद। सो उसी टाइम पे एक बंदा डिमांड कर सकता है, उससे पहले नहीं कर सकता डिमांड। फाइन, आगे हम चलते हैं सेकंड सेकंड फीचर पे, दैट is इनका जो इनकम है ना उस पर रेजिडुअल क्लेम होता है। रेजिडुअल का मतलब क्या होता है, लास्ट क्लेम होता है, सबसे लास्ट में इनको पेमेंट मिलती है। मतलब कहने का कंपनी ये एक बोल देती है कि सबसे पहले तो हम जो आउटसाइड लाइबिलिटीज लाइक डिबेंचर्स पे इंटरेस्ट पे ऑफ करना है ना, जो क्रेडिटर्स होते हैं कंपनी के उनको पे ऑफ करेगी, उसके बाद वो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को पे करेगी उस, उसका डिविडेंड। उसके पास अगर कम उसके बाद अगर कंपनी के पास कुछ बचेगा ना, देन वो इक्विटी शेयर होल्डर्स को देती है। वो भी कंपनी की मर्जी होती है कि वो दे या ना दे। हो सकता है कंपनी के पास बच जाए, बट हो सकता है कंपनी उसे रिटेन करना चाहती है फॉर फर्दर इन्वेस्टमेंट पर्पजेज, वो उसे रिटेन करना चाहती है, उसके पास और अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, वो नहीं बांटना चाहती तो वो नहीं बांटेगी, उसकी मर्जी है कंपनी की। कोई भी इक्विटी शेयर होल्डर वो फोर्स नहीं कर सकता कंपनी को कि हाँ हमें पेमेंट दो या हमें पहले पेमेंट दो। पहले जब कंपनी जितने भी पेमेंट होती है ना वो सारी की सारी कर देती है, सबसे लास्ट में जो इनकम बचती है ना उसमें से इक्विटी शेयर होल्डर्स को उनके डिविडेंड की पेमेंट मिलती है। आइए पढ़ते हैं, that is their right on income arises only when there is any income left after the payment of interest and preference dividend, right. मतलब इंटरेस्ट की पेमेंट कर दी, प्रेफरेंस डिविडेंड भी पे कर दिया, उसके बाद अगर इनकम बचती है ना तो उस पर इनका राइट होता है, उसके अलावा इनका राइट नहीं होता है। उसके बाद क्या बोल रहा है, that is even if company has profits, चाहे कंपनी अर्न कर रही है प्रॉफिट्स, तभी भी जो शेयर होल्डर्स है ना वो कंपनी को फोर्स नहीं कर सकते हैं कि हाँ भी आप हमें पे कीजिए। एंड उसके अलावा जो है इनका जो रेट है डिविडेंड का वो भी फिक्स नहीं होता है। क्यों नहीं फिक्स होता है? कंपनी के पास बाद में जितना भी प्रॉफिट बचा है तो उसमें से कंपनी की मर्जी है, वो जितना देना चाहे दे सकती है, नहीं भी देना चाहे तो भी नहीं दे सकती है। सो दैट्स वाई इनका जो रेट ऑफ डिविडेंड है वो फ्लक्चुएट करता है। हो सकता है प्रॉफिट ज़्यादा हो तो ज़्यादा डिविडेंड मिल जाए, हो सकता है कम हो तो प्रॉफिट कम डिविडेंड मिल जाए। सो वो फिक्स नहीं होता है। आगे हम चलते हैं थर्ड फीचर पे इसके, दैट इज़ जो एसेट्स है ना उस पर भी इनका लास्ट क्लेम होता है, that is a residual claim होता है। अब एसेट्स पे कैसे, फॉर एग्जाम्पल कंपनी हो रही है बंद, कंपनी की हो रही है लिक्विडेशन, ठीक है, at the time of liquidation जितने भी एसेट्स थी कंपनी ने वो अपनी बेच दी, वो सेल कर दी। अब उससे जितना भी एसेट्स को बेच के जितना भी पैसा आया है तो सबसे पहले तो वो क्या करेगी, जितनी भी उसकी लाइबिलिटीज़ हैं उसे पे ऑफ करेगी, ठीक है, उसके जितने भी डिबेंचर्स हैं, प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स हैं, सबको पेमेंट कर देगी, आउटसाइड लाइबिलिटीज़ हैं, ठीक है, सबको पेमेंट करने के बाद अगर कुछ बैलेंस बचता है, whatever the balance is left, उस पर इनका राइट होता है, उससे पहले नहीं होता है। मतलब कहने का जो प्रिंसिपल अमाउंट होती है, जितने भी मान लो एक बंदा है उसने एक लाख के शेयर्स जो है वो परचेज करें कंपनी से, एंड उसने क्या किया, एक लाख रुपए दे दिया कंपनी को। उस पर उसे मान लो फॉर एग्जांपल उसे पाँच हज़ार रुपये हर साल उसे इंटरेस्ट मिलता है, ठीक है। तो वो जो इंटरेस्ट की अमाउंट है ना वो भी पहली बात तो फिक्स नहीं होगी, प्लस वो उसे लास्ट में मिलेगी, ठीक है। उसके अलावा जो है जो एक लाख की प्रिंसिपल अमाउंट है ना वो एक लाख के प्रिंसिपल अमाउंट भी लिक्विडेशन के टाइम पे मिलेगी, वो भी सबसे लास्ट में मिलेगी। पहले बाकियों का भुगतान किया जाएगा, सबसे लास्ट में इनको पेमेंट की जाएगी, ठीक है। आगे हम चलते हैं that is control पे। अब ये इतना रिस्क ले रहे हैं कि बाद में सबसे लास्ट में इनको पे किया जाएगा, उसके अलावा जो है इनको सबसे लास्ट में इनकम मिलेगी, इनको सबसे लास्ट में एसेट्स इसकी वापस जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो मिलेगी। तो ऑब्वियसली सी बात है ये कुछ इतना रिस्क उठा रहे हैं तो उसके कंपनसेशन में कुछ ना कुछ तो डिमांड करेंगे ना। सो ये क्या करते हैं, ये कंट्रोल को डिमांड करते हैं। मतलब कहने का ये ओनर्स होते हैं कंपनी के, इनका फुल राइट होता है मैनेजमेंट में प्लस कंपनी के कंट्रोलिंग में, कंपनी को ये कंट्रोल करते हैं, इनके पास राइट होता है वोटिंग का। जितने भी मीटिंग्स होती हैं कंपनी की उसमें ये वोटिंग भी कर सकते हैं, प्लस ये मैनेजमेंट में भी इनका राइट होता है, ये बोल सकते हैं, ये डिसीजंस ले सकते हैं, प्लस इनका कंट्रोल में भी राइट होता है, ठीक है। उसके अलावा जो है ये किसी भी डायरेक्टर को रिमूव भी कर सकते हैं, अपॉइंट भी कर सकते हैं, इनके पास वो भी राइट होता है। फाइन, आगे चलते हैं फिफ्थ राइट पे, सॉरी फिफ्थ मतलब फीचर पे। सो फिफ्थ फीचर क्या बोल रहा है इक्विटी शेयर होल्डर्स का, that is right of preemption. इसमें क्या होता है, जो इक्विटी शेयर होल्डर्स होते हैं ना उनको ये एक एक्स्ट्रा राइट दिया जाता है, एक एक्स्ट्रा राइट दिया जाता है। फॉर एग्जांपल कंपनी ने ऑलरेडी कंपनी के ने एक लाख शेयर्स इशू कर रखे थे, ठीक है। अब क्या हो रहा है, कंपनी कुछ और नए शेयर्स इशू कर रही है, तो जो नए शेयर्स इशू कर रही है वो पब्लिक को, जनरल पब्लिक को ऑफर करने से पहले वो क्या करेगी, वो इक्विटी शेयर होल्डर्स जो उसके ऑलरेडी प्रेजेंट है कंपनी में, एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स है ना, उनको ऑफर करेगी कि हाँ भी हम ये कंपनी में नए शेयर्स इशू करने जा रहे हैं, अगर आपने खरीदने हैं तो आप खरीद सकते हैं, अदरवाइज हम पब्लिक को ऑफर करते हैं। फाइन, कहने का मतलब वो सबसे पहले उनको ऑफर करेगी, ठीक है। सो ये होता है राइट ऑफ प्रीएम्पशन। सो ये ना ऑब्लिगेशन होती है, कंपल्सरी स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन होती है कंपनी की कि वो प्रेजेंट करेगी न्यू शेयर सबसे पहले एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को, ठीक है। Then उसके पास जो भी बचते हैं then वो पब्लिक ऑफर कर सकती है। इस राइट को हम क्या बोलते हैं, राइट ऑफ प्रीएम्पशन बोलते हैं। जो ईच शेयर होल्डर होता है ना वो एक्सरसाइज कर सकता है this right in proportion to the shares held by him. मतलब जितने उसने शेयर्स पहले से उसने हेल्ड कर रखे हैं। अब फॉर एग्जांपल मैं आपको बताती हूँ, ये लाइक एक लाख शेयर्स थे, ठीक है। अब एक लाख शेयर्स में से एक बंदे ने फॉर एग्जांपल उसने बीस हज़ार जो शेयर्स हैं वो पहले से उसने कंपनी के ले रखे हैं, that means उसने कितने ले रखे हैं, बीस परसेंट ले रखे हैं, राइट। अब क्या कर रही है कंपनी, अब कंपनी एक लाख और नए शेयर्स इशू कर रही है, तो वो एक लाख नए शेयर्स पे भी उसका उतना ही परसेंटेज का राइट होगा जितना उसने ऑलरेडी हेल्ड कर रखा है। पहले कितना था, उसने बीस परसेंट शेयर खरीद रखे थे, राइट, कंपनी के, ठीक है, बीस परसेंट शेयर खरीद रखे थे। अब भी जो नए शेयर्स इशू करेगी ना, चाहे वो एक लाख करती है, दो लाख करती है, कितने भी करती है कंपनी इशू, सो उसका भी जो है वो ट्वेंटी परसेंट ही वो जो है वो खरीद सकता है, ठीक है, इक्विटी शेयर होल्डर मतलब जितना उसे पहले था। सो जो कंप जो ईच शेयर होल्डर होता है कैन एक्सरसाइज कर सकता है अपना ये वाला right in proportion to the share held by him, जो ऑलरेडी उसने हेल्ड कर रखे हैं, ठीक है। सो ये थे इक्विटी शेयर होल्डर्स के कुछ एक फीचर्स जिसके थ्रू कंप्लीट मीनिंग क्लियर हो जाता है। इसके फीचर्स में से डेफिनेटली आपको क्वेश्चन आ सकता है नेट के एग्जाम में, इसीलिए मैंने इसको डिटेल में कवर करवाया है। आगे हम चलते हैं प्रेफरेंस शेयर्स। प्रेफरेंस शेयर्स कौन से होते हैं? अब आते हैं हम सेकंड नंबर ऑफ सोर्स पे, that is preference shares. Preference भी शेयर होल्डर्स ही होते हैं, राइट। इनको भी डिविडेंड ही मिलता है, बस कुछ ना कुछ इनको प्रेफरेंस मिल जाती है। नाम से पता लग रहा है प्रेफरेंस शेयर्स का मतलब इनको प्रेफरेंस दी जाती है ओवर किसके ओवर? इक्विटी शेयर होल्डर्स के ओवर। अब कोई भी पेमेंट करनी है तो पहले इक्विटी को होगी, देन सॉरी पहले प्रेफरेंस को होगी, देन इक्विटी को होगी, ठीक है। चाहे वो इंटरेस्ट की इनकम है, चाहे वो सॉरी इंटरेस्ट की नहीं डिविडेंड की, ठीक है। जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स हैं उनको डिविडेंड मिलता है। सो, चाहे वो डिविडेंड की इनकम है, चाहे वो प्रिंसिपल अमाउंट है, वो सब में किसको प्रेफरेंस दी जाएगी? प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को दी जाएगी over equity share holder. So ये इसमें माइनर सा डिफरेंस होता है। आइए डिटेल में करते हैं। सबसे पहला पॉइंट है मैच्योरिटी। मैच्योरिटी में सबसे पहली बात तो ये आता है कि कंपनी जो है ना उसको इससे भी फिक्स्ड कैपिटल ही मिलती है। जैसे हमने इक्विटी शेयर होल्डर्स में पढ़ा कि इक्विटी शेयर होल्डर से फिक्स्ड कैपिटल जो है वो मिलती है, परमानेंट कैपिटल मिलती है। सो प्रेफरेंस से भी वैसे ही मिलती है like equity share holders. And company जो होती है वो रीपे करने के लिए बाउंड नहीं होती है। बट एक्सेप्शन है इसमें एक, दैट इज़ कई बार क्या होता है कंपनी जो होती है वो रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर्स को इशू कर देती है। रिडीमेबल का मतलब क्या होता है, उसमें ना जब इशू करती है ना तब एक टर्म्स ऑफ कंडीशन सारे लिख लेती है, ठीक है। उसमें फॉर एग्जांपल पाँच साल के लिए उसने इशू कर दिए हैं, देन पाँच साल के बाद कंपनी को उसको रीपेमेंट करनी ही करनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि वो रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर्स हैं and at the time of issue ये सारी के सारे टर्म्स एंड कंडीशन लिखी गई थी आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन में कि जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स हैं उनको रीपे किया जाएगा after fixed time of period. So इनको हम बोलते हैं रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर्स। एंड अगर कंपनी ने रिडीमेबल इशू किए हैं तो उनको फिक्स्ड टाइम के बाद देनी पड़ेगी पेमेंट। अगर वो इररिडीमेबल है देन कंपनी जो होती है वो बाउंड नहीं होती है। आगे हम चलते हैं दैट इज क्लेम्स पे। अब इनकम एंड एसेट पे ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि लास्ट पे क्लेम जो होता है वो किसका होता है, इक्विटी शेयर होल्डर्स का होता है। एंड इक्विटी से जस्ट पहले किसका जो है वो राइट होता है, वो प्रेफरेंस का राइट होता है। सो, पहले प्रेफरेंस को की जाएगी पेमेंट, देयर आफ्टर किसको की जाएगी, इक्विटी को पेमेंट की जाएगी। आइए पढ़ते हैं इसमें क्या है। जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स हैं उनको प्रेफरेंस होती है regarding dividend over the equity share holders. Dividend इनको पहले मिलता है, प्लस प्लस सबसे बड़ा फीचर है दैट इज़ इनको fixed rate of fixed rate पे डिविडेंड मिलता है। मतलब कहने का इक्विटी का तो फिक्स नहीं होता ना, पाँच परसेंट मिल मिल गया, दस परसेंट दे दिया, जितना प्रॉफिट है उसके हिसाब से दे दिया। बट प्रेफरेंस पे पहले ही जब वो इशू किए जाते हैं तभी ये डिसाइड कर लिया जाता है कि कितना रेट ऑफ डिविडेंड इनको मिलेगा, ठीक है। आगे हम चलते हैं दैट इज़ जो इक्विटी शेयर होल्डर है उनको पे नहीं कर सकती कंपनी इन इनसे पहले, मतलब before making any payment to preference share holders को कोई भी पेमेंट करने से पहले इक्विटी को वो पेमेंट नहीं कर सकते, पहले इनको पेमेंट करेगी। एंड बट हाँ, but it is not obligation to pay dividend to the preference share holders. Company के ऊपर स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन नहीं होती है कि वो डिविडेंड पे करे ही करे। अगर कंपनी के पास प्रॉफिट है, even in case of income, जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स है ना वो लीगली कंपेल यानी कि वो फोर्स नहीं कर सकते हैं। ये कंप्लीटली डिपेंड होता है up to the decision of boards of director. मतलब कहने का जो बोर्ड्स ऑफ डायरेक्टर होते हैं ना उनके डिसीजन पे डिपेंड करता है कि उन्होंने डिविडेंड पे करना है या उन्होंने डिविडेंड पे नहीं करना प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को। बट, बट इसमें क्या होता है कि अगर कम बोर्ड्स ऑफ डायरेक्टर ये डिसीजन लेते हैं कि हाँ भी हमने डिविडेंड पे करना है प्रेफरेंस शेयर होल्डर को, देन पहले इनको पे, पे किया जाता है, देयर आफ्टर इक्विटी को पे किया जाता है। ऐसे ही same case claims on asset at the time of liquidation क्या होता है, जब कंपनी बंद हो रही है तो पहले जो प्रिंसिपल अमाउंट होती है वो प्रेफरेंस को पे की जाती है, उसके बाद जो है इक्विटी को पे की जाती है। कहने का मतलब इक्विटी से पहले इनको प्रेफरेंस दी जाती है। मोटी मोटी इतनी सी बात है। आगे हम चलते हैं कंट्रोल पे। कंट्रोल में अब क्या होता है, अब ये तो प्रेफरेंस ले रहे हैं इक्विटी से, तो सेम कंट्रोल तो डेफिनेटली नहीं हो सकता है ना, क्योंकि ये तो प्रेफरेंस इनको मिल रही है, इनको जो है फिक्स्ड भी मिलता है रेट ऑफ डिविडेंड, प्लस इनको पहले पेमेंट मिलती है इक्विटी से, तो ऑब्वियसली इनको इतना ज़्यादा कंट्रोल तो नहीं दी, दिया जाता। नॉर्मली क्या होता है, जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स हैं उनको कोई भी राइट नहीं होता है to participate in the management of the company की मैनेजमेंट में वो नहीं पार्टिसिपेट कर सकते, ना ही वो वोटिंग, मतलब उनके पास वोटिंग राइट भी नहीं होता, वो वोट भी नहीं कर सकते। बट हाँ, जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स होते हैं in some special cases, in some special cases वो वोट कर सकते हैं ऐसे स्पेशल इश्यूज जो उन्हें डायरेक्टली अफेक्ट करते हैं। कोई ऐसे इशू है जो उन्हें डायरेक्टली अफेक्ट कर रहा है, सो इन that case जो है वो उनके पास राइट होता है वोट करने का। अदरवाइज नॉर्मल केसेस में, कंपनी के और केसेस में इनके पास राइट नहीं होता है। फाइन, आगे हम चलते हैं, कुछ एक टाइप्स है प्रेफरेंस शेयर्स के, ये मैं आपको शॉर्ट में एक्सप्लेन कर देती हूँ क्योंकि ये रेलेवेंट हो सकते हैं नेट के एग्जाम पर्पस के लिए, प्लस bcom और एमकॉम के लिए तो डेफिनेटली रहेंगे, उसमें तो डेफिनेटली आ ही जाते हैं डिस्क्रिप्टिव पेपर में, प्लस जो ऑब्जेक्टिव पेपर होता है ना उसमें भी कई बार इसमें से क्वेश्चन आने के चांसेस रहते हैं। तो सबसे पहला टाइप है that is redeemable and non redeemable. Redeemable में क्या होता है, वो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स होते हैं जिनकी पेमेंट, जैसे कि मैंने आपको बताया, आ, मतलब एक फिक्स्ड टाइम ऑफ पीरियड के बाद जो है कंपनी को पे करनी होती है, which can be redeem at the option of the company. Company के ऑप्शन पे वो मतलब रिडीम करनी होती है, after the fix time of period उनको रीपे करना होता है। उसके अलावा जो ऑन द कॉन्ट्ररी जो इररिडीमेबल होते हैं वो कौन से इररिडीमेबल भी बोल सकते हैं, इन्हें आप नॉन रिडीमेबल भी बोल सकते हैं। इनकी जो पेमेंट होती है ये लाइफ टाइम वापस नहीं करनी होती है कंपनी को। जब उसकी लिक्विडेशन होगी कंपनी की, जब वो कंपनी बंद होगी, एट that time जो है कंपनी को इनको वापस करनी होती है उनकी पेमेंट। उसके अलावा है ड्यूरिंग द लाइफ टाइम इसको नहीं पे करना होता। आगे हम चलते हैं क्यूमुलेटिव एंड नॉन क्यूमुलेटिव पे। क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर्स वो होते हैं, फॉर एग्जांपल जो है डिविडेंड है, आज इस साल में कंपनी का प्रॉफिट नहीं हुआ जस्ट फॉर एग्जांपल, या फिर कंपनी को लॉस हो गया, तो कंपनी ने बोला कि हमें तो लॉस हो गया, हम तो आपको पेमेंट नहीं कर पाएंगे, प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को बोला, या फिर हमें प्रॉफिट्स कम हैं that's why हम नहीं कर पाएंगे। जो क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर है वो बोलते हैं चलो ठीक है मत कीजिए आप पेमेंट, ठीक है अगले साल कर दीजिए, वो बोलते हैं कंपनी हाँ ठीक है। सो इसे हम बोलते हैं क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर। कहने का मतलब मतलब कोई भी ऐसा ईयर है जहाँ पे प्रॉफिट कंपनी को कम हुआ है या फिर लॉस हुआ है और कंपनी नहीं पे कर पा रही है डिविडेंड प्रेफरेंस शेयर होल्डर को, देन आने वाले सालों में जब कंपनी के पास अच्छा खासा प्रॉफिट होगा ना, देन कंपनी पहले जो पिछला वाला बकाया पड़ा है ना, मतलब जो पिछले इतने सालों का एरियर्स पड़ा है, वो डिविडेंड पे करेगी प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को, देन करंट ईयर का पे करेगी, ठीक है। मान लो पिछले साल के बीस तीस हज़ार एक शेयर होल्डर्स के बाकी हैं, बकाया हैं, तो पहले कंपनी वो पे करेगी, उसके बाद जो करंट ईयर के अकॉर्डिंग बनता है उसका वो पे करेगी जब भी, भी आगे। सो ये कौन सा होता है, ये क्यूमुलेटिव होता है। आइए पढ़ते हैं इसमें आगे। और इन जो क्यूमुलेटिव होते हैं उसमें क्या होता है, have the right to claim the dividend of that year in the subsequent year, मतलब जो आने वाले साल है उसमें वो क्लेम कर सकते हैं पिछले सालों का जो डिविडेंड है, जो उनका बकाया है उसके लिए। In the subsequent year first of all जो एरियर्स ऑफ डिविडेंड है वो पे किया जाएगा, will be paid, and then the dividend of the current year, ठीक है। आगे हम चलते हैं, that is on the other hand जो नॉन क्यूमुलेटिव है वो रिकवर नहीं कर सकते। अगर मान लो इस साल पे प्रॉफिट नहीं हुआ और इनको कोई भी डिविडेंड पे नहीं किया गया तो अगले साल बस अगले साल का ही पे किया जाएगा, पिछले सालों का नहीं पे किया जाएगा। फाइन, सो मतलब ये रिकवर नहीं कर सकते एरियर्स ऑफ डिविडेंड। आगे हम चलते हैं थर्ड पे, participating and non participating. Participating में क्या होता है, जो पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स होते हैं इनके पास ये राइट होता है कि ये एडिशनल प्रॉफिट्स में हिस्सा ले सकते हैं। मतलब एक फिक्स्ड रेट ऑफ डिविडेंड जो इन्हें मिलता है वो तो इन्हें मिलेगा ही मिलेगा, उसके अलावा उसके साथ में जो अगर मान लो किसी साल में कंपनी को बहुत तगड़े वाला प्रॉफिट हो गया है, उस साल में क्या होगा, ये एडिशनल जो प्रॉफिट है उसमें भी हिस्सा ले सकते हैं, उसमें भी कुछ ना कुछ शेयर इनको मिल सकता है। If any balance left after the payment of equity share, पर शर्त ये है कि पहले मान लो जस्ट फॉर एग्जांपल कंपनी की अर्निंग्स हुई है, ठीक है, दो लाख अर्निंग्स हुई हैं, उसमें से क्या हुआ, कंपनी ने बांट दिया, पहले सबको बांट दिया, मतलब उसने इंटरेस्ट वगैरह भी पे कर दिया डिबेंचर्स पे, उसके बाद इसने जो प्रेफरेंस का फिक्स्ड डिविडेंड था वो भी पे कर दिया, उसके बाद इसने इक्विटी को भी अपनी मर्जी से जितना देना था उसको भी उतना दे दिया, स्टिल स्टिल उसके पास कुछ ना कुछ बैलेंस बच गया है, देन जो पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर होल्डर हैं वो उसमें से कुछ ना कुछ शेयर लेने के हकदार हो जाते हैं। आगे हम चलते हैं नॉन पार्टिसिपेटिंग पे, इनको कोई भी एडिशनल प्रॉफिट्स में राइट नहीं होता है, जितना भी इन्हें फिक्स्ड बस देना है बस उतना ही इनको मिलेगा, उसके अलावा कुछ भी नहीं मिलेगा, चाहे कंपनी के पास एक करोड़ का प्रॉफिट हो जाए, चाहे कितना मर्जी प्रॉफिट हो जाए। आगे हम चलते हैं फोर्थ पे, दैट इज फोर्थ टाइप पे।
Convertible and non convertible preference shares. Convertible preference shares वो होते हैं बेसिकली जो इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट हो जाते हैं after fixed time of period, ठीक है। इसमें क्या होता है, मान लो आज जो है मतलब कंपनी ने इशू किए हैं प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स, तीन साल के बाद कंपनी ने ऑप्शन दे दिया प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को कि आप इक्विटी शेयर होल्डर्स में कन्वर्ट होना चाहते हैं। सो ये क्या हुआ, कन्वर्टेबल, जिनको एक कंपनी प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को आफ्टर कुछ पीरियड कन्वर्ट कर सकती है इक्विटी शेयर होल्डर्स में, उसको हम बोलते हैं कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर्स। एंड जिसके पास जो ऐसे प्रेफरेंस शेयर्स जिनके पास ऐसा कुछ राइट नहीं होता है उनको हम बोलते हैं नॉन कन्वर्टेबल। वो प्रेफरेंस की तरह इशू हुए थे और वो प्रेफरेंस की तरह ही रहेंगे, ठीक है, उनको इक्विटी में कन्वर्ट नहीं किया जाएगा, मतलब उनको कंप्लीट ऑनर नहीं बनाया जाएगा। आगे हम चलते हैं फिफ्थ टाइप पे। फिफ्थ टाइप क्या बोल रहा है, that is guaranteed and non guaranteed preference shares. इसमें क्या होता है, जो प्रेफरेंस शेयर्स हैं जिनको कंपनी प्रॉपर गारंटी देती है कि हाँ भाई आपको तो इतना परसेंटेज, इतना फिक्स्ड रेट ऑफ डिविडेंड मिलेगा ही मिलेगा, उनको हम बोलते हैं गारंटेड प्रेफरेंस शेयर्स। एंड जिन पे कंपनी कोई गारंटी नहीं देती है कि हाँ भाई हम दे देंगे आपको इतना फिक्स्ड परसेंटेज, मान लो पाँच परसेंट है तो हम पाँच परसेंट आपको दे देंगे, बट कोई गारंटी नहीं है, अगर हमारे पास प्रॉफिट नहीं हुआ तो हो सकता है हम नहीं भी पे करें, मतलब कोई गारंटी नहीं दी गई, उसे हम बोलते हैं नॉन गारंटेड। एंड जहाँ पे एक फिक्स्ड डिविडेंड पे करने की गारंटी है उन्हें हम बोलते हैं guaranteed preference shares. Fine. So ये थे कुछ एक टाइप्स जो आपको नेट एग्जाम में भी आ सकते हैं, प्लस bcom में, एम कॉम में, एम बी ए में कहीं भी आपको डिटेल में काम आएंगे। I hope आपको अब तक क्लियर हो गया होगा। सो ये तो थे हमारे दो that is share holders के टाइप, शेयर होल्डर्स के सोर्सेज। शेयर होल्डर्स में दो होते हैं, प्रेफरेंस एंड इक्विटी। दोनों के अलग अलग सेपरेट सेपरेट मैंने फीचर्स बता दिए हैं आपको। I hope आपको क्लियर हो गए होंगे। सो ये सोर्सेज तो हो गए। उसके अलावा जो थर्ड सोर्सेज आता है ना पैसा रेस करने का, फंड रेस करने का, कोई भी कंपनी है तो वो आता है that is retention of profits. मतलब कहने का कंपनी ने अपने पास ही अपने ही प्रॉफिट्स रिटेन कर लिए फॉर फ्यूचर पर्पस। इसको हम प्लोइंग बैक ऑफ प्रॉफिट्स भी बोलते हैं कि मान लो कंपनी को दो लाख रुपए का प्रॉफिट हुआ है, कंपनी ने क्या किया, एक लाख तो सारा बांट बूंट दिया जनता में, ठीक है। उसके बाद जो एक लाख रुपए बचा ना उसको उसने डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया, उसको उसने अपने पास ही सेव करके रख लिया। फिर अगले साल जो प्रॉफिट हुआ उसमें से भी एक आधा लाख, एक आध लाख जो है वो उसने अपने पास रख लिया सेव करके। ऐसे ऐसे करके पाँच सालों में उसने मान लो दस लाख रुपए इकट्ठे कर लिए, सेव करके रख लिए। <clears throat> अब अगर उसके पास पाँच साल के बाद अगर कोई भी ऐसी अपॉर्चुनिटी आती है कि उसने उस एसेट में इन्वेस्ट करना है, किसी भी एसेट में कोई भी अपॉर्चुनिटी उसके पास आती है एंड उसे इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है, उसे फंड की ज़रूरत है, तो वो इस रिजर्व्स में से जहाँ पे उसने अब तक पाँच साल में दस लाख रुपए इकट्ठा किया था अपने ही प्रॉफिट्स का, उसे वो यूटिलाइज़ कर सकती है। उसे हम बोलते हैं basically retention of profits and ploughing back of profits भी इसे हम बोलते हैं। आइए इसके कुछ एक फीचर्स पढ़ते हैं। That is <clears throat> सबसे पहला क्या है, दैट इज़ ये इंपॉर्टेंट इंटरनल सोर्स है फाइनेंस का। इंटरनल है, ऑब्वियसली सी बात है, अब कहीं बाहर से तो मनी आ नहीं रही है, जो कंपनी ने प्रॉफिट कमाया था उसी को कंपनी फ्यूचर पर्पस के लिए यूज़ कर रही है, राइट, अपने खुद के ही प्रॉफिट को यूज़ कर रही है, अपनी खुद की कमाई को यूज़ कर रही है। सो एक्सटर्नल तो नहीं हुआ। सो ये क्या होता है, ये एक इंटरनल सोर्स होता है फाइनेंस का। उसके अलावा जो है कंपनी जब क्या करती है, डिस्ट्रीब्यूट नहीं करती है, या तो सारा का सारा ही नहीं डिस्ट्रीब्यूट करेगी, या फिर हो सकता है कुछ पार्ट डिस्ट्रीब्यूट कर देगी, कुछ पार्ट अपने पास रख लेगी, ठीक है। सो उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम रिटेंशन ऑफ अर्निंग्स बोलते हैं, या फिर हम प्लोइंग बैक ऑफ प्रॉफिट्स भी बोलते हैं, फाइन। उसके बाद जो है सेकेंड है that is retention of profits जो होता है वो कई सारी फॉर्म में हो सकता है, लाइक जनरल रिजर्व हो गया, डिविडेंड इक्वलाइजेशन फंड हो गया। कोई भी कंपनी है वो अगर किसी भी फंड में पैसा डाल रही है हर साल, सो वो किसी भी रिजर्व के फॉर्म में हो सकता है, ठीक है, रिटेंशन ऑफ अर्निंग्स। उसके अलावा जो है जितने भी टैक्स की पेमेंट है प्लस जो भी मतलब पार्ट है डिस्ट्रीब्यूशन करना है डिविडेंड का, वो सब कुछ करने के बाद जो भी बैलेंस होता है वो कंपनी खुद के पास रख लेती है। एंड उसके अलावा जो है रिटेन्ड अर्निंग्स जो है वो लॉन्ग टर्म रिक्वायरमेंट्स को मीट करने के लिए भी यूज़ होता है, plus at the same time जो शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट्स होती हैं कोई भी कंपनी की उसे भी मीट करने के लिए रिटेन्ड अर्निंग्स का यूज़ किया जाता है। उसके अलावा जो है ये बहुत ही ज़्यादा इजी सोर्स होता है, बहुत ही ज़्यादा चीप सोर्स होता है, क्योंकि जो अब शेयर होल्डर्स हैं, चाहे वो प्रेफरेंस हैं, चाहे वो अपने इक्विटी हैं, या फिर उसके अलावा जो है डिबेंचर्स हो गए हैं, उनके ऊपर उसे इंटरेस्ट पे करना है कंपनी को, शेयर होल्डर्स पे डिविडेंड पे करना है, तो उसे कंपनी को कॉस्ट तो पड़ेगी ना, ठीक है, मतलब उसे बाहर कुछ ना कुछ पे करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि रिटेन्ड अर्निंग्स की कॉस्ट नहीं होती, इसकी भी अपनी एक इम्प्लिसिट कॉस्ट होती है जिसे हम कॉस्ट of capital में अच्छे से पढ़ेंगे। इसके भी अपनी एक इम्प्लिसिट कॉस्ट होती है जो मतलब जेब से तो नहीं जाती है, बट हाँ अगर वही पैसा फालतू पड़ा है बिजनेस में और वही पैसा कहीं हम और लगा दें मौके पे या इंटरेस्ट वगैरह पे दे दें तो कहाँ हमें इनकम हो, है ना। सो वो कॉस्ट होती है, बट स्टिल जो है इतनी नहीं आती है इसकी कॉस्ट, एक्सटर्नल जेब से पैसा नहीं जाता है बेसिकली। इस वजह से जो है <clears throat> ये एक चीप एंड ईजी सोर्स है, किसी और के पास नहीं जाना, खुद के बिजनेस में खुद का ही पैसा डालना है, ठीक है। सो इसके लिए जो है मॉडर्नाइजेशन एक्सपेंशन पर्पज़ के लिए हम रिटेन्ड अर्निंग्स को यूज़ कर सकते हैं। सो ये भी एक इंपॉर्टेंट सोर्स होता है long term plus short term का। सो ये थे हमारे बेसिकली तीन सोर्सेज जिसमें मैंने इक्विटी शेयर होल्डर्स के फीचर्स को कवर किया है, प्रेफरेंस शेयर्स को कवर किया है, उसके अलावा रिटेंशन ऑफ अर्निंग्स या फिर मतलब प्लोइंग बैक ऑफ प्रॉफिट्स को भी कवर किया है। सो ये था हमारा पार्ट वन, जहाँ जहाँ से कंपनी सोर्सेज, मतलब जो सोर्सेज क्या होते हैं, जहाँ जहाँ से कंपनी फंड रेज कर सकती है। इसका जो नेक्स्ट पार्ट होगा वो भी ज़रूर देखिए ताकि आपको अच्छे से सोर्सेज जो हैं वो क्लियर हो जाएँ, सारे के सारे सोर्सेज जो हैं वो क्लियर हो जाएँ। उसके अलावा जिसने भी अभी तक मेरी रिविजन वीडियोस नहीं देखी हैं ugc net commerce के रिगार्डिंग जो नेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, सो उनके लिए मैंने एज पर द जो अपडेटेड सिलेबस है हमारा उसके अकॉर्डिंग मैंने कंप्लीट सिलेबस के रिवीजन वीडियोस डाल रखी हैं ऑलरेडी, जिसका प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड अगर आपको वो वीडियोस पसंद आती हैं तो आप हमारा ऑफलाइन बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसे आप ट्रायल पर्पज़ के लिए भी देख सकते हैं, प्लस आपकी तैयारी भी हो जाएगी। अगर आपको अच्छा लगता है तो आप हमारा ऑफलाइन बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरा चैनल, एंड टेलीग्राम चैनल भी ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। Thank you so much.